नमस्ते प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का हमारे YouTube channel Rajasthan GK by Uday sir में बहुत बहुत स्वागत। तो विद्यार्थियों, आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ कक्षा आठ का सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर, जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। सारे के सारे प्रश्न आपके, इनमें से कई सारे प्रश्न आपके एग्ज़ाम में देखे जाएंगे, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और मैं कोशिश करूँगा कुछ प्रश्नों के उत्तर भी बताने की। तो पहला प्रश्न है, भारत को उपमहाद्वीप क्यों कहा जाता है? तो विद्यार्थियों, भारत है एशिया महाद्वीप के दक्षिण में स्थित है। ये एक अलग ही भौगोलिक प्रदेश नज़र आता है। भारत की हर दिशा अभेद एवं दुर्गम्य है, इसी कारण से भारत को उपमहाद्वीप कहा जाता है। आप सभी से निवेदन रहेगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आप लाइक नहीं करते हैं, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है आपको, ताकि आने वाले समय में और भी आपके लिए वीडियो में लेकर आऊँ। अगला प्रश्न है, मावठ किसे कहते हैं विद्यार्थियों? तो मावठ राजस्थान में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को मावठ कहा जाता है। प्रश्न संख्या एक से लेकर दस तक सारे के सारे प्रश्न हैं वो एक नंबर के हैं आपके। जल विभाजक रेखा से आप क्या समझते हैं? तो जल विभाजक रेखा दो अफवाह क्षेत्रों के मध्य उच्च भूमि को जल विभाजक रेखा कहा जाता है। ये वर्षा जल को दो अलग अलग भागों में विभाजित कर देती हैं। जैसे कि अपने राजस्थान की जल विभाजक रेखा किसे कहते हैं विद्यार्थियों? आपको पता होना चाहिए, राजस्थान की जल विभाजक रेखा है वो कौन है? अरावली पर्वतमाला। ठीक है। अगला प्रश्न, वाणिज्यिक कृषि किसे कहते हैं? तो विद्यार्थियों, ऐसी कृषि जो पैसे कमाने के उद्देश्य से की जाती है वाणिज्यिक कृषि कहलाती है, जैसे मुर्गी पालन, पशुपालन आदि। अगला प्रश्न है, राजस्थान की वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है? तो विद्यार्थियों, राजस्थान की वस्त्र नगरी है भीलवाड़ा को कहते हैं, जैसा कि आपने अपनी किताब में पढ़ा होगा। अगला प्रश्न है, जनसंख्या वृद्धि के तीन कारक कौन कौन से हैं विद्यार्थियों? आप भी जरूर कमेंट करना है साथ में। तो जनसंख्या वृद्धि के तीन कारक कौन कौन से हैं? जन्म, मृत्यु और प्रवास। ठीक है विद्यार्थियों, ये तीन है जनसंख्या वृद्धि के कारक। राजस्थान में प्रथम रेल कब व कहाँ चली थी? तो बांदीकुई कोटा से लेके आगरा फोर्ट तक प्रथम रेल चली थी, सॉरी बांदीकुई से आगरा फोर्ट तक। अगला प्रश्न है, सामाजिक बहिष्कार क्या है? तो सामाजिक बहिष्कार का मतलब होता है व्यक्ति को समाज में आने जाने से रोका जाता है, वही है सामाजिक बहिष्कार। अगला प्रश्न, किन्हीं तीन विकसित देशों के नाम बताइए। अमेरिका, फ्रांस, स्विट्जरलैंड। ठीक है, अगला प्रश्न है जनहित याचिका किसे कहते हैं? अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय सेना के तीन अंग कौन कौन से हैं? प्रश्न संख्या ग्यारह से पंद्रह तक प्रत्येक प्रश्न है वो दो अंक का है, आपको उत्तर देना है कम से कम पचास शब्दों में। तो भारतीय सेना के तीन अंग कौन कौन से हैं? जल सेना, थल सेना और वायु सेना। अगला प्रश्न है, हुरडा सम्मेलन कब आयोजित हुआ और इसके उद्देश्य क्या थे? तो हुरडा सम्मेलन है ये सत्रह सौ चौंतीस में आयोजित हुआ था। यहाँ पे राजपूतों की एकता के लिए ये सम्मेलन बुलाया गया था, बाहरी आक्रमणकारी है उनके विरुद्ध में। ठीक है, अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में गीत गाने वाले कवियों के नाम लिखने आपकी किताब में दिए हुए हैं। अगला प्रश्न है, उत्खात भूमि कहाँ स्थित है और इनकी प्रमुख विशेषता बताइए। तो उत्खात भूमि चंबल बीहड़ क्षेत्र में स्थित है, कोटा जिले में। अगला प्रश्न है, बनास की प्रमुख सहायक नदियों के नाम। कोठारी, गंभीरी, खारी और मोरेल, यह बनास की प्रमुख सहायक नदियाँ। अगला प्रश्न है, राजस्थान की प्रमुख नदी घाटी परियोजनाओं के नाम लिखिए, जैसे कि जवाई बांध परियोजना, चंबल परियोजना, जवाहर सागर परियोजना, मानसी वाकल परियोजना, यह सारी की सारी ये नदी घाटी परियोजना है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पाए जाने वाले मिट्टियों के नाम लिखिए। काली मिट्टी, भूरी मिट्टी, लाल लोमी मिट्टी, कसारी मिट्टी। ठीक है, ये सारी की सारी राजस्थान की मिट्टियाँ। अगला प्रश्न है, परंपरागत एवं गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधनों में क्या अंतर है? तो परंपरागत का मतलब क्या होता है? ऐसे संसाधन जो परंपराओं से चले आ रहे हैं उन्हें परंपरागत ऊर्जा के संसाधन कहते हैं। गैर परंपरागत जो वर्तमान में या फिर पिछले कुछ दशकों से ही चालू किए गए हैं वो है गैर परंपरागत ऊर्जा के संसाधन। अगला प्रश्न है, कुटीर उद्योग किसे कहते हैं और इनके उदाहरण दीजिए। अगला प्रश्न है, आउवा में हुई क्रांति की घटनाओं पर टिप्पणी लिखनी है। क्रांति कौन सी? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। बड़ा सा तो ये प्रश्न है। ठाकुर खुशहाल सिंह के नेतृत्व में हुई थी आउवा में। आउवा पड़ता है अपने पाली जिले में। प्रश्न संख्या 21 से लेकर 23 तक का प्रत्येक प्रश्न है वो पाँच अंक का है, तो आप बोल सकते हैं ये निबंधात्मक प्रश्न है। इक्कीसवां प्रश्न है, राजस्थान के भौतिक प्रदेशों के नाम लिखने हैं और उनकी विशेषता बतानी है। अगला प्रश्न बाईसवां, राजस्थान के वृहद उद्योगों का वर्गीकरण करना है आपको। और इससे आगे वाला प्रश्न है, राजस्थान की जनजातियों पर एक लेख लिखना है आपको। राजस्थान की जनजातियाँ कौन कौन सी? भील, मीणा, गरासिया, सहरिया, इनके बारे में आपको लेख लिखना है। ठीक है विद्यार्थियों, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद। और किस विषय का वीडियो बनाना है वो भी आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।